चीज में जनता पर बोजी डाला है। 72 अजार क्रोड रपे का कार्ज और 10 अजार क्रोड की लाइविल्टी हम पर छोड़ गी। और जब हमने राजसब का रिकॉर्ड खंगाला पिछले कल हमारे मांद्या मंत्री जगद नेगी जी ने प्रेस कॉनफेंस की और उसमें बताया कि तक्रिम पच्चिस हजार मामले जिन व्यक्तियों की रिजिस्टी हो चुकी है। रिजिस्टी के बाद उनके इंतकाल नहीं हो सके। तो किस परकार के ये लोग कार्या करते रहें ये सब के सामने हैं। आपके इतने जन्मंच हुए। उन जन्मंचों में क्या इंतकाल के काम भी नहीं करवा सके। पार्टीशन के काम भी करवा नहीं सके। डिवीजन के काम नहीं करवा सके। कैसे 27,000 मामले इंतकाल के रहें। तो जन्मंच किस परकार का जन्मंच था जन्तों को सुविधायनी अपलब्द करवा सकी, तो पिछली सरकार ने जनता को ढगा था, जनमंच के नाम पर लोगों के कारिया करने को कहते थे, लेकिन जनमंच के नाम पर उन्हों ने कारिया नहीं किये, इसका उधारन आपके सामने, यह इंतिकाल के 25,000 मामले आपके सामने पड़े हैं, हमने राजस करेंगे आपदा रात पैकेज का मंडी से शुरुआत कर रहे हैं कुलू से शुरुआत कर रहे हैं बलासपुर में शुरुआत कर रहे हैं और लोगों को जो आपदा परभावी लोग हैं उनको रहात पुंचाना ही हमारा मुख्या मकसद है और उसके बाद और जो नहीं मिला है जो हमने क्लैम किया है जो क्लैम का मिलता हो वी नहीं मिला है हम चाहते हैं कि इस्पेशल डर्ली पैकेज़् तो मिला नहीं राश्टे आपदा तो गोशीट हुई नहीं और भारतिय जनता पार्टी के इन लोगों ने विधान सवा में चुने भी लोगों ने वहां जो रास्टे आपदा और स्पेशल रिलीफ पैकेज की हमने बात की ती उसमें भी सरकार का साथ नहीं दिया तो जनता के साथ कैसे खड़े रह सकते हैं पर हमारी सरकार जनता के साथ खड़ी है पर हम चाहते हैं कि जो हमारा क्लेम बनता है जो हमने बारा हजाए क्रोड का क्लेम बना है उसकी जो तीसरी केंद्रिय टीम आई है मुझे लगता कि उस बारे में जल्दी ही केंदर सरकार को फैसला करना चाहिए धन्यवाद जिला परिश्ट के लोगों से हमने बा जो हमने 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 जो ह